नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो होने वाली राजस्थान के जो प्रमुख दुर्ग है दोस्तों, उन दुर्गों से संबंधित आज की वीडियो होने वाली है, जिसमें अपन लगभग 25 क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे, सॉरी 20 क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एपिसोड नंबर की बात करें तो 91 है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि अपना जो फ्लैगशिप वाला टॉपिक चल रहा है उसके अंतर्गत अपने 85 तक मतलब कि एपिसोड कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों चार या पाँच वीडियो और अपलोड होगी, उसकी वजह से मैंने यहाँ पे गैप दे दिया, ठीक है। यहाँ पे नाइन्टी से स्टार्ट किया है, तो एपिसोड नंबर 91 अपना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो राजस्थान का आज का पहला क्वेश्चन कौन सा हो जाएगा दुर्गों से संबंधित? तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दुर्ग है जो कि गढ़ बीटले के नाम से जाना जाता है? तो गढ़ बीटले के नाम से कौन सा दुर्ग जाना जाता है? तो तारागढ़ को अपन गढ़ बीटले के नाम से जानते हैं, ठीक है, जो कि कहाँ पे है दोस्तों? अजमेर के अंतर्गत है, ठीक है। तो और इसके क्या क्या नाम उपनाम है दोस्तों? यहाँ पे गढ़ बीटले तो इसका नाम है तारागढ़ का, ठीक है। तो इसके अलावा और कौन से उपनाम है इसके? एक तो इसको मतलब कि दूसरा जिब्राल्टर भी कहते हैं और पूर्व का जिब्राल्टर भी कहते हैं, ठीक है। और इसको मतलब कि अजमेरू और राजस्थान का हृदय और राजस्थान की कुंजी और अरावली का अरमान भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है। और इसका जो निर्माण किया गया है वो निर्माण किसके द्वारा किया गया है? इसका ग्यारह सौ तिरपन में दोस्तों अजय राज के द्वारा निर्माण किया गया है, ठीक है, जो कि गढ़ बिटली पहाड़ी पर इसका निर्माण किया गया है, ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन देखिए, नाना साहब नाना साहब का जालरा और इब्राहिम का जालरा जलाशय किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे दोस्तों नाना साहब का जालरा और इब्राहिम का जालरा दोस्तों जो जलाशय है ये किस किले में है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये भी दोस्तों तारागढ़ अजमेर के अंतर्गत ही स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो मतलब कि इसको किस नाम से जानते हैं? गढ़ बीटली और पूर्व का जिब्राल्टर और विश्व हेबर के नाम से, और राजस्थान का हृदय, राजस्थान की कुंजी, अजमेरू और अरावली का अरमान के नाम से जानते हैं। उसका निर्माण ग्यारह सौ तेरह के अंतर्गत अजय राज ने करवाया। और यहाँ पे कौन कौन सी जलाशय है? एक तो गोल जलाशय है, एक नाना साहब का जालरा है, एक इसके अलावा इब्राहिम का जालरा है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों मीरान साहब की दरगाह भी है और घोड़े की मज़ार भी है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे दारा शिकोह का जन्म भी हुआ था दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस दुर्ग का सबसे ऊंचा भाग मीरान साहब की दरगाह कहलाता है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि तारागढ़ का जो दुर्ग है दोस्तों, तारागढ़ कहाँ पे? ये तारागढ़ बूंदी वाला नहीं है, तारागढ़ अजमेर वाला, जिसके अंतर्गत मीरान साहब की दरगाह है, ठीक है। सबसे ऊंचा जो भाग है किसका है? मीरान साहब की दरगाह है, ठीक है। यहाँ पे मीरान साहब की दरगाह है और क्या चीज़ है? तो यहाँ पे घोड़े की मजार भी है और शीशा खाना भी है। और यहाँ पे दोस्तों दारा शिकोह का जन्म भी हुआ। दारा शिकोह किसका पुत्र था? तो शाहजहाँ का पुत्र था दोस्तों, ठीक है। और ये तारागढ़ का जो नाम पड़ा गया वो किसके ऊपर पड़ा गया? तो जो राणा सांगा का पुत्र था कौन सा? उड़ना राजकुमार पृथ्वीराज, जिसकी पत्नी का क्या नाम था? ताराबाई। उसके नाम पे दोस्तों इस किला का नाम क्या रख दिया गया? तारागढ़ नाम रख दिया गया दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तारागढ़ किले का शासक किस शासक ने बनाया दोस्तों? जो तारागढ़ किला है दोस्तों ये किस शासक ने बनाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? अजय राज ने 1113 के अंतर्गत दोस्तों मतलब कि तारागढ़ किले का निर्माण कराया है। लेकिन जो मतलब कि कौन है? हरविलास शारदा। हरविलास शारदा ने दोस्तों इसका निर्माण किसके सहयोग से बनाया गया? ये अजय पाल ने मतलब कि पाँच सौ छियासठ ईस्वी के अंदर इसका निर्माण करवाया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो नॉर्मली जो आंसर होगा वो कौन हो जाएगा? अजय राज, जिसने 1113 में इसका निर्माण करवाया। लेकिन अगर डॉक्टर हरविलास शारदा के अनुसार तारागढ़ किले का निर्माण पूछे तो अजय पाल ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया था दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों मतलब तारागढ़ किले के अंतर्गत एक और चीज़ रह गई अपने, वो कौन सी चीज़ रह गई? जो यहाँ पे रोटी रानी है दोस्तों, वो रोटी रानी को अपन भूल रहे हैं, तो रोटी रानी का जो छतरी है ये दोस्तों ये कहाँ पे? तारागढ़ के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, घूंघट गुगड़ी बादरा इमली क्या चीज़ है? तो घूंघट घूंघट गुगड़ी बादरा इमली ये क्या चीज़ हो जाएगी? तो ये दोस्तों तारागढ़ की जो मतलब कि प्राचीन जो विशाल बुर्जों के नाम है, ठीक है। जो तारागढ़ की जो बुर्जें हैं दोस्तों इसको अपन किस नाम से जानते हैं? घूंघट गुगड़ी बांद्रा इमली के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसके अलावा मतलब कि यहाँ पे टोटल जो जो बुर्जे हैं वो बुर्जे कितनी है? चौदह बुर्जे हैं, ठीक है। चौदह बुर्जे वो कौन कौन सी हो जाएगी? तो घूंघट गुगड़ी बांद्रा इमली खिड़की फूटी फतेह नागरची श्रृंगार और चवरी, ठीक है। ये कुछ मतलब कि चौदह यहाँ पे मतलब कि ये है अपने विशाल बुर्जे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, शाहजहाँ के बेटे दारा शिकोह का जन्म राजस्थान के किस दुर्ग में हुआ? इस क्वेश्चन के बारे में अपन चर्चा कर चुके हैं। तो ये तारागढ़ दुर्ग अजमेर के अंतर्गत दोस्तों शाहजहाँ के बेटे दारा शिकोह का जन्म हुआ था दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, Governor general Lord William Bentinck किस दुर्ग की दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर कहा? तो यहाँ पे दोस्तों William Lord William Bentinck Lord William Bentinck ने दोस्तों मतलब कि दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर किसे कहा? तो यहाँ पे तारागढ़ को दोस्तों दूसरा जिब्राल्टर कहा, ठीक है, जो कि अजमेर वाला है, ठीक है, अजमेर तारागढ़ है, यहाँ पे बूंदी वाला नहीं है, तो जिसको मतलब कि दूसरा जिब्राल्टर कहा, ठीक है। इसको दोस्तों दूसरा जिब्राल्टर के अलावा दूसरा दूस, पूर्व का जिब्राल्टर भी कहते हैं, ठीक है, पूर्व का जिब्राल्टर और दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर भी कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर के जूनागढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था दोस्तों? तो बीकानेर का जो जूनागढ़ किला दोस्तों इसको, इसको जो उपनाम कौन कौन से हैं? तो बीकानेर के जो जूनागढ़ का दोस्तों उपनाम कौन कौन से हो जाएंगे? तो दोस्तों ये पहले तो धानवन्य श्रेणी के अंतर्गत आता है, यानी कि रेगिस्तान के अंतर्गत आता है, ठीक है। और ये दोस्तों पारिक श्रेणी के अंतर्गत भी आता है। पारिक श्रेणी के कारण, पारिक श्रेणी में क्यों आता है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब इसके चारों ओर गहरी खाई खुदाई गई है, ठीक है। तो गहरी खाई की खुदाई के कारण के मतलब कि इसको एक तो पारिक दुर्ग के नाम से भी जानते हैं और धानवन्य दुर्ग के अंतर्गत भी आता है दोस्तों, क्योंकि रेगिस्तान के अंतर्गत है, ठीक है। इसके जो उपनाम है, उपनाम कौन कौन से हो जाएगी? इसको तारामणि के नाम से भी जानते हैं। जमीन का जेवर, राती घाटी का किला भी दोस्तों जूनागढ़ को ही कहा जाता है, ठीक है। इसका जो नेम रखी गई, नेम किसके द्वारा रखी गई? तो नेम रखी गई राव बीका के द्वारा चौदह सौ पिचासी में दोस्तों इसकी नींव रखी थी। लेकिन जो इसका निर्माण करवाया, निर्माण किसने करवाया? राज महाराजा राय सिंह ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया, ठीक है। कब से कब करवाया? तो यहाँ पे पंद्रह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे के बीच में ये दोस्तों अपने इसमें निर्माण करवाया, ठीक है। तो किसके सहयोग से करवाया दोस्तों? इसका जो देख रेख करने वाला, देख रेख करने वाला कौन था? तो यहाँ पे करमचंद के निर्देशन में दोस्तों ये महाराजा राय सिंह ने दोस्तों जूनागढ़ किले का निर्माण करवाया, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, जूनागढ़ किले का पुराना नाम निम्नलिखित में से कौन सा था? तो यहाँ पे दोस्तों जो जूनागढ़ है इस किले का पुराना नाम क्या था? तो लालगढ़ इसको नाम से जानते हैं, ठीक है। लालगढ़ भी इसी को कहते हैं, तारामणि भी इसी को कहते हैं, जमीन का जेवर और राती घाटी का किला भी इसी को कहते हैं, ठीक है, जिसका निर्माण राय सिंह ने करवाया था, ठीक है। और किसके निर्देशन में करवाया? करमचंद के निर्देशन में करवाया दोस्तों, ठीक है, चौदह सौ पंद्रह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे के बीच में, ठीक है। जूनागढ़ दुर्ग है कहाँ पे? तो ये दोस्तों कहाँ पे हो जाएगा? बीकानेर के अंतर्गत है, ठीक है। जिसके उपनाम कौन कौन से? तारामणि, लालगढ़, जमीन का जेवर, राती घाटी का दुर्ग, जो कि धानवन्य और पार्क श्रेणी के अंतर्गत आता है। नींव किसने रखी? चौदह सौ पचासी में राव बीका ने नींव रखी और पंद्रह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे के बीच में राय सिंह ने इसका निर्माण करमचंद्र के निर्देशन में करवाया था दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे ऐसा कौन सा मंदिर है जो कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? तो चित्तौड़गढ़ में दोस्तों चामुंडा माता का मंदिर स्थित नहीं है, ठीक है। तो चामुंडा माता का मंदिर कहाँ कहाँ पे है? तो ये अपना एक तो मेहरानगढ़ में हो जाएगा, ठीक है, मेहरानगढ़ के अंतर्गत है, कुंभलगढ़ के अंतर्गत है, इसके अलावा मतलब कि और कहाँ पे है? तो ये अपना जो रणथंभौर दुर्ग है यहाँ पे दोस्तों चामुंडा माता का मंदिर है, लेकिन यहाँ पे चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत नहीं है, ठीक है। चित्तौड़गढ़ में कौन कौन से मंदिर है? तो एक तो समिधेश्वर मंदिर है, सतबीस देवरी मंदिर है, इसके अलावा दोस्तों और कौन सा तुलजा भवानी मंदिर भी है, ठीक है। और यहाँ पे जटाशंकर मंदिर भी है, कुंभ स्वाम मंदिर भी है, और दोस्तों मीराबाई का मंदिर भी है, ठीक है। और यहाँ पे श्रृंगार चवरी, सतबीस देवरी, बाण माता, अन्नपूर्णा वीरणी माता का मंदिर भी है, ठीक है। मोकल जी का भी मंदिर है। और यहाँ पे दोस्तों और कौन से सूर्य मंदिर के नाम से भी जानते हैं, और कालिका माता भी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे कुछ मंदिर है चित्तौड़ के अंदर। अगला क्वेश्चन है, नौ मंजिला के विशाल कीर्ति स्तंभ का राणा कुंभा ने किस उपा उपास्य देव को समर्पित किया गया? तो यहाँ पे दोस्तों कीर्ति स्तंभ की बात की गई है, ठीक है। कीर्ति स्तंभ और राणा कुंभा दोनों साथ में आ रहे हैं, तो दोस्तों ये किसको समर्पित की गई? तो यहाँ पे दोस्तों विष्णु को समर्पित की गई, ठीक है। विष्णु भगवान को दोस्तों मतलब कि कीर्ति स्तंभ को समर्पित किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कुंभ श्याम श्याम मंदिर किस किले में स्थित है? तो कुंभ श्याम जो मंदिर है दोस्तों कौन से किले में हो जाएगा? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है, ठीक है। चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है कुंभ श्याम मंदिर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चित्तौड़गढ़ दुर्ग के विजय स्तंभ का वास्तुकार कौन है? तो जो चित्तौड़गढ़ है दोस्तों ये दुर्ग है, ये जो विजय स्तंभ है दोस्तों इसके वास्तुकार का क्या नाम है? तो वास्तुकार का क्या नाम हो जाएगा दोस्तों? तो पंद्रहवें नंबर के अंदर अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जेता है, ठीक है। जेता यहाँ पे वास्तुकार होने वाला, जेता के अलावा और कौन कौन से यहाँ पे वास्तुकार है? तो यहाँ पे और वास्तुकार है, एक तो जेता है, एक मंडन है, एक नापा है, एक नापा के अलावा पुंजा है, ठीक है। जेता, मंडन, नापा, पुंजा, ये दोस्तों विजय स्तंभ के जो वास्तुकार है। और विजय स्तंभ निर्माण कब करवाया गया है? तो विजय स्तंभ का निर्माण करवाया चौदह सौ अड़तालीस से लेकर चौदह सौ अट्ठावन के बीच में दोस्तों विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था दोस्तों, ठीक है।
और ये विजय स्तंभ का निर्माण किसके द्वारा करवाया? राणा कुंभा के द्वारा करवाया गया। और ये कब क्यों करवाया? तो ये दोस्तों सारंगपुर की जो विजय हुई चौदह सौ सैंतीस के अंतर्गत, चौदह सौ सैंतीस में दोस्तों राणा कुंभा ने मतलब कि सारंगपुर की विजय के उपलक्ष्य में दोस्तों ये मतलब कि विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था, ठीक है, जिसके वास्तुकार है जेता पामा, सॉरी जेता नापा पूजा और मंडन। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा किला जौहर स्थल के लिए प्रसिद्ध? जौहर स्थल के लिए दोस्तों कौन सा किला प्रसिद्ध हो जाएगा? चित्तौड़। यहाँ पे दोस्तों मतलब कि तीन बार जौहर हुआ था, ठीक है, तीन बार शाखा और तीन बार जौहर हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे अपना चित्तौड़ का किला प्रसिद्ध हो जाएगा। तो यहाँ पे स्थल कौन कौन से स्थल की बात करें तो यहाँ पे मतलब कि जो जौहर स्थल है वो जौहर स्थल कौन कौन से हो जाएगा यहाँ पे? तो जौहर स्थल होने वाले यहाँ पे अपने मतलब कि एक तो कुंभा मेल है जिसमें मतलब कि जौहर हुआ, इसके अलावा रानी पद्मिनी का मेल है, एक फतेह प्रकाश है, रतन सिंह सलूम्बर की जो हवेली यहाँ पे भी दोस्तों मतलब कि कुछ जौहर हुए थे दोस्तों, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा किला, कौन सा चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों कौन सा चित्तौड़गढ़ में स्थित नहीं है? तो मोती महल दोस्तों चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत नहीं है, ठीक है। मोती महल कहाँ पे? ये मेहरानगढ़ के अंतर्गत है, ठीक है। मोती महल मेहरानगढ़ के अंतर्गत, बाकी विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ, कुंभा महल ये कहाँ पे हो जाएगा? चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ दुर्ग में स्थित कीर्ति स्तंभ को जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग में जो कीर्ति स्तंभ को माना जाता है तो ये दोस्तों आदिनाथ का स्मारक माना जाता है, ठीक है। कीर्ति स्तंभ किसका माना जाता है दोस्तों? ये मतलब कि आदिनाथ का स्मारक माना जाता है। इसका निर्माण किसने करवाया? तो यहाँ पे दोस्तों इसका निर्माण करवाया जैन व्यापारी था जिसका क्या नाम है? बगेरवाल, ठीक है। बगेरवाल और जीजा होता था, उसके पुत्र पुण्य सिंह ने इसका निर्माण करवाया था दोस्तों, ठीक है। और ये पचहत्तर फीट ऊंची एक इमारत है जो कि छः मंजिला इमारत है, ठीक है, जिसका निर्माण कब करवाया? चौदहवीं शताब्दी के अंतर्गत, यानी कि तेरह सौ एक के अंतर्गत इसका निर्माण करवाया था दोस्तों, ठीक है, जो कि एक जैन मंदिर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश किसे कहा जाता है? तो भारतीय जो मूर्तिकला है इसका विश्वकोश किसे कहा जाता है? तो ये अपने विजय स्तंभ को दोस्तों जो मूर्तिकला है इसका विश्वकोश कहा जाता है, ठीक है। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश किसे कहा जाता है? तो अपने विजय स्तंभ को कहा जाता है, ठीक है। इसका निर्माण कब करवाया गया? चौदह सौ अड़तालीस से लेकर सॉरी चौदह सौ चालीस से लेकर चौदह सौ अड़तालीस के बीच में करवाया। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक कर दी ऊपर वाले क्वेश्चन में, चौदह सौ चालीस से लेकर चौदह सौ अड़तालीस के बीच में इसका निर्माण करवाया, ठीक है। चौदह सौ चालीस से चौदह चौदह सौ अड़तालीस के बीच में इसका निर्माण करवाया, ठीक है। तो मतलब कि क्यों करवाया? तो यहाँ पे सारंगपुर की विजय के उपलक्ष्य में चौदह सौ सैंतीस में यहाँ पे सारंगपुर की विजय के उपलक्ष्य में राणा कुंभा ने दोस्तों विजय स्तंभ का निर्माण करवाया, ठीक है। जिसका उपनाम कौन कौन से, इसको रोम का टार्जन भी कहते हैं, ठीक है, रोम का टार्जन भी कहते हैं उसको, मतलब कि और किस नाम से जानते हैं, और गोट्स के नाम से भी जानते हैं, और ये विष्णु ध्वज के नाम से और विष्णु स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो एग्जाम के अंतर्गत आए हुए उन क्वेश्चनों के बारे में सभी के बारे में डिस्कशन करने वाले इस श्रृंखला के अंतर्गत, ठीक है। Thanks for watching, see you again.